Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths. मैं अपलोड करता हूँ BSc mathematics, physics and IIT JAM से related video lectures. So in this video I will explain a important theorem for the vector subspace. अब देखो Vector Space क्या होता है, वेक्टर सब स्पेस क्या होता है, नेसेसरी सफिशिएंट कंडीशन क्या होती है, सब अगर आपको देखना है आई टैब पे क्लिक करें, सारे वीडियोस मिल जाएंगे। अगर आपने देखा है तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं देखा है तो आप पहले उनको जरूर देखें ताकि आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो Vector Space के टॉपिक में आज हम बात करने वाले हैं वेक्टर सब स्पेस के बारे में, और इसमें देखेंगे intersection of two subspace. दो सब स्पेस का इंटरसेक्शन भी सब स्पेस होता है, ऐसा तो प्रूव करना है। It means the intersection of any two subspace of a vector space is also subspace, वो उसका इंटरसेक्शन भी एक सब स्पेस होगा, सब प्रूव करना। तो इसका सीधा सा इसको देखो, ये आपको ऐसा भी दे सकता है, या फिर आपको क्या कर सकता है कि if W one and W two दो सब स्पेस दे दिए, W one and W two are two subspaces, ये दो सब स्पेसेस है over the field F, then the W one intersection W two is also a subspace over the field F, ऐसा भी दे सकता है। फिर आपको सीधा स्टेटमेंट भी दे सकता है, ठीक है, कैसे भी क्वेश्चन दे सकता है। हम इसके प्रूफ की बात करते हैं, बड़ा सिंपल सा और लाइक प्यारा सा इसका प्रूफ है, बहुत सिंपल है, ठीक है। प्रूफ की बात करते हैं तो प्रूफ क्या हो जाएगा, let W1 and W2 be two subspace, uh, two subspace, ये क्या हो जाएंगे, दो सब स्पेस हो जाएंगे, two subspace of vector space, two subspace of vector space VF over the same field F, same field पे ही होते हैं, over the same field F। चलो हम क्या करते हैं, now now W1, W1 and W2 are two subspace। चलो एक तो हमने लिख दिया ना यार। नाउ हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसके एलिमेंट्स ले लेते हैं। Now alpha beta belongs to W1 intersection W2, मतलब अल्फा बीटा W1 में भी कंटेन करता है, W2 में भी कंटेन करता है, इन दोनों से बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है। चलो अब यहां से हम कंसिडर कर रहे हैं that implies alpha beta belongs to W1 and alpha beta belongs to W2। भाई देखो इंटरसेक्शन में आ रहा है, इंटरसेक्शन में आ रहा है, it means वो दोनों। मैं आपको सीधा सा एक सिंपल सा चीज बताता हूँ। मैंने एक सेट लिया 1 2 3 4 5, एक सेट लिया मैंने 2 3 4 5, ठीक है। अब ये W1 है, ये W2 है, इन दोनों का इंटरसेक्शन लूंगा मैं, अगर इन दोनों का इंटरसेक्शन ले लिया, चलो मैं आपसे एक एलिमेंट हटा देता हूँ, मान लो ये वाला एलिमेंट हटा, इन दोनों का इंटरसेक्शन लिया, इंटरसेक्शन क्या आएगा, टू कॉमन आ रहा है, थ्री कॉमन आ रहा है, फाइव कॉमन आ रहा है। मान लो अगर मैं सिक्स लिखूंगा तो वो नहीं आएगा, सिक्स लिखूंगा तो वो नहीं आएगा। अब टू लिखूंगा तो टू डब्ल्यू से भी बिलोंग कर रहा है, डब्ल्यू टू से बिलोंग कर रहा है। थ्री लिखूंगा डब्ल्यू वन से बिलोंग कर रहा है, डब्ल्यू टू से बिलोंग कर रहा है। फाइव लिखूंगा डब्ल्यू वन से बिलोंग कर रहा है, डब्ल्यू टू से बिलोंग कर रहा है। मतलब इंटरसेक्शन में जितने भी एलिमेंट आते हैं they both like they, uh, like they belonging the both set, दोनों सेट से बिलोंग करते हैं, ठीक है, they belongs to both set. यही कॉन्सेप्ट हमने यहाँ बताया, डब्ल्यू अल्फा बीटा इससे बिलोंग करेंगे, अल्फा बीटा इससे बिलोंग करेंगे। आगे बढ़ते हैं, अब क्या करना है, नाउ हम क्या करेंगे, now for field, हमारे फील्ड के एलिमेंट ले लेते हैं, ए एंड बी हम क्या करते हैं, फील्ड के एलिमेंट ले लेते हैं, and and alpha beta belongs to W one. तो इनका क्या कर दो, नेसेसरी सफिशिएंट कंडीशन लगा दो, टू स्टेप टेस्ट, इसको मैं क्या कहता हूँ, टू स्टेप टेस्ट लगा दो, two step test, one step test लगा दो। टू स्टेप टेस्ट में बात वही है, वन स्टेप टेस्ट लगा दो, one step test for sub space, one step test, test लगा देंगे। तो जो है ए अल्फा जो है वो ए अल्फा किससे बिलोंग कर रहा है भाई, वन स्टेप टेस्ट में, एक्चुअली टू स्टेप टेस्ट में क्या कर रहा है, आप ए को अल्फा से मल्टीप्लाई करोगे जो कि डब्ल्यू वन से बिलोंग कर रहा है, एंड बी को आप अल्फा से मल्टीप्लाई करोगे, बी को बीटा से मल्टीप्लाई करोगे जो कि डब्ल्यू वन से बिलोंग कर रहा है। और वन स्टेप टेस्ट में अपन सीधा लिख सकते हैं कि A alpha plus B beta, तो टू स्टेप टेस्ट में पहले ये लिखो फिर उन दोनों को ऐड करो, नहीं तो फिर सीधा ये लिखो जो कि डब्ल्यू वन से बिलोंग करेगा। सिमिलरली करके क्या लिख सकते हैं कि A B belongs to F and alpha beta belongs to W two, हमने ऊपर अभी पढ़ा है। क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो A alpha plus B beta by the one step test लिख दो, one step test of sub space, one step test लगा देंगे जो कि डब्ल्यू टू से बिलोंग कर रहा है। अब ये एलिमेंट डब्ल्यू वन से बिलोंग कर रहा है, डब्ल्यू टू से बिलोंग कर रहा है भैया, सो क्या लिखेंगे, so for every alpha beta belongs to W1 intersection W2 and AB belongs to W, sorry AB belongs to field, इन सब के लिए जो भी एलिमेंट इनके इंटरसेक्शन से बिलोंग कर रहा है और वो इनके साथ में वन स्टेप टेस्ट को फॉलो कर जाए, वन स्टेप टेस्ट को फॉलो कर जाए, तो वो हमेशा W1 intersection W2 से बिलोंग करेगा। कहने का मतलब, कहने का मतलब क्या हुआ, अगर ये दोनों के इंटरसेक्शन से बिलोंग कर रहा है तो वो इसमें बिलोंग करेगा, इसमें बिलोंग करेगा, ठीक है। अभी मैंने समझाया आपको। सिमिलरली अगर ये इसमें बिलोंग कर रहा है, अगर ये इसमें बिलोंग कर रहा है, सेम चीज आ रही है, सॉरी इसमें बिलोंग कर रहा है, डब्ल्यू टू में बिलोंग कर रहा है, उल्टा कह रहा है ना यार, उल्टा कह रहा है ना, सिंपल सा मैं कह रहा हूँ ए डब्ल्यू वन में भी आ रहा है, ए डब्ल्यू टू में भी आ रहा है, तो मतलब इन दोनों का इंटरसेक्शन होगा, इन दोनों का इंटरसेक्शन में भी ए बिलोंग करेगा, ठीक है। मैं कह रहा हूँ डब्ल्यू में भी ए आ रहा है, डब्ल्यू टू में भी ए आ रहा है, मतलब इन दोनों के इंटरसेक्शन का एलिमेंट है ये। बात तो वही है ना, आगे से कहो या लाइक ऐसे बोलो उल्टा बोलो एक ही बात होती है। तो यहाँ से हम क्या कह रहे हैं, प्रूव कर दिया, ये एलिमेंट इसमें भी आ रहा है, ये एलिमेंट इसमें भी आ रहा है, मतलब इन दोनों का लाइक ये एलिमेंट जो है इसके इंटरसेक्शन से भी बिलोंग करेगा। I hope I आपको क्लियर हो गई होगी कि भाई W1 intersection W2 जो होता है that is also is also a sub space, a sub space. ये क्या हो जाएगा, एक सब स्पेस हो जाएगा ऑफ फील्ड एफ हो जाएगा। I hope यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा कि किस टाइप से आपको इसकी थ्योरम को प्रूव करना होता है। बहुत इजी थ्योरम है। Thanks for watching my video, keep watching MS Maths and for more videos हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे जितने भी प्यारे प्यारे वीडियो आते हैं वो आप देख सकते हैं। Thanks for watching my video, keep watching MS Maths, thank you, bye bye.